दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप EG Payment का Account कैसे बनाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे तो आपको एक नहीं बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाएंगी जो आपको रिचार्ज पे कमीशन प्रोवाइड करती हैं। लेकिन मैंने देखा उन एप्लीकेशन में एक दिक्कत होती है, जब भी आप पेमेंट डिपॉजिट करते हैं ना, तब क्या होता है कि हमारा पैसा वहां पर फंस जाता है। तो मैंने बहुत सारी एप्लीकेशन ट्राई करी है, मेरा शॉप है, मैं शॉप पर इसी एप्लीकेशन से रिचार्ज करता हूँ, बहुत सारे एप्लीकेशन ट्राई किया, लेकिन लास्ट में जो मेरा फेवरेट है वह EG Payment है। और आप देख सकते हैं कि अभी तक मैंने EG Payment से कितना पैसा कमाया हुआ है। तो अगर आप भी अपने रिचार्ज को थोड़ा कम पैसे में करना चाहते हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म है वहां पर आप भारी डिस्काउंट लेना चाहते हैं, पच्चीस परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट कुछ इस तरीके से डिस्काउंट लेना चाहते हैं, तो आप इस एप्लीकेशन को ट्राई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आपको पाँच से दस रुपया मिल जाएगा। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि आप EG Payment का Account कैसे बनाएंगे। लेकिन हाँ, वीडियो को एक लाइक कर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना, और हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ एप्लीकेशन का, आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, आपको प्ले स्टोर में भी मिल जाएगा। लेकिन अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करेंगे तो आपको पाँच से दस रुपया एक्स्ट्रा मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं कहूँगा डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लो, बाकी आपकी मर्जी। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपको डायरेक्टली यह प्ले स्टोर में भेज देगा, वहाँ से आपको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। तो जैसे हम ओपन करेंगे आप देख सकते हैं कि जो इसका मेन इंटरफेस है कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, चलिए हम डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। अब हम करते हैं नेक्स्ट। अब हम जैसे नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, तो हमने नाम डाल दिया। अब ईमेल आईडी ऑप्शनल है, ईमेल आईडी डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर एक पासवर्ड डाल देता हूँ, ओके, हमने पासवर्ड डाल दिया। अब हम रजिस्टर पर क्लिक करते हैं, ओके। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये हमारे नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया है, तो हमको ओटीपी डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है। तो ओटीपी आ चुकी है, ओटीपी हम डाल देते हैं यहाँ पर और वेरीफाई ओटीपी कर लेते हैं, ओके, अलाउ। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सेट एमपिन का ऑप्शन आ रहा है। तो सबसे पहले जान लीजिए ये एमपिन है क्या। जिस तरीके से आप किसी को फ़ोन पे पेटीएम से पैसा भेजते हैं तो वहाँ पर यूपीआई नंबर डालते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर एमपिन है। लॉगिन करने का दूसरा पासवर्ड है, और जब भी आप रिचार्ज करेंगे ना तो आपको यहाँ पर एक दूसरा नंबर डालना पड़ेगा जो एमपिन आप बनाएंगे। जैसे यहाँ पर मैं बना लेता हूँ अपना, मैं एक एमपिन बना लिया, आप देख सकते हैं। तो अब मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप रिचार्ज करेंगे आपको इसी एमपिन को डालना पड़ेगा। आपने देखा होगा फ़ोन कई सारे लोगों के हाथ में जाता है, तो अगर किसी को पता रहा इस एप्लीकेशन के बारे में, एप्लीकेशन ओपन करेगा तुरंत अपना मोबाइल नंबर डालेगा, या तो ओटीटी पे रिचार्ज करना है तुरंत रिचार्ज कर सकता है। तो एमपिन इसलिए बना है, जब तक एमपिन नहीं डालोगे तब तक रिचार्ज नहीं होगा, ओके, जिस तरह से यूपीआई होता है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कमीशन चार्ट मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं फिलहाल रिचार्ज करेंगे तो रिचार्ज पे आपको कितना मिलेगा आप देख सकते हैं, बहुत सारा। बीएसएनएल पे तो अभी बहुत मिल रहा है। बाकी अगर हम डिश टीवी का देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। बट हम ओटीटी की बात करें, अगर आपको रिचार्ज करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर नंबर डाल के रिचार्ज भी कर सकते हैं। जो रिचार्ज आपको फ़ोन पे पेटीएम में दो सौ उनतालीस का पड़ता है, अभी तो रिचार्ज की प्राइस बढ़ गई है, दो सौ उनतालीस का दो सौ निन्यानवे का पड़ता है। यहाँ पर आपको वही रिचार्ज चार से पाँच रुपये कम में पड़ेगा। जस्ट मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे मुझे रिचार्ज करना है तो यहाँ पर मैं क्लिक किया और यहाँ पर मैं एक नंबर डाल देता हूँ। अब यहाँ पर मैं अमाउंट डाल देता हूँ दो सौ निन्यानवे, जस्ट आपको दिखाने के लिए, ठीक है, दो सौ निन्यानवे। अब मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर हमको वही एम पिन डालना है जो एम पिन हमने बनाया था, नहीं तो रिचार्ज नहीं होगा। जैसे यहाँ पर मैं एक रॉन्ग एम पिन डाल देता हूँ, कन्फर्म पे क्लिक करता हूँ। अभी आप देखना यहाँ पर बता रहा है कि एम पिन गलत है, तो आपको सही एम पिन डालना है, ठीक है। तो हमने जो एम पिन बनाया था हमने एम पिन डाल दिया। अब हम कन्फर्म पे क्लिक करते हैं। अभी आप देखना जो हमारा दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज था अभी वह हमको दो सौ इक्यासी रुपये मिल रहा है, यानी उन्नीस रुपया ऑफ मिल रहा है। तो जब भी आप रिचार्ज करना यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। आप फ़ोन पे पेटीएम में दो रुपया तीन रुपया एक्स्ट्रा देते हो, यहाँ पर आपको पाँच रुपये दस रुपये पंद्रह रुपये बीस रुपये तक का डिस्काउंट ईजिली मिल जाएगा। तो हम बात कर रहे थे सब्सक्रिप्शन की, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अमेजोन प्राइम में कितना है, बारह परसेंट है, और डिज्नी प्लस हॉटस्टार में पाँच परसेंट है, प्ले स्टोर में एक परसेंट है, और सोनी लिव में अभी तो इंडिया और जिम्बाब्वे का मैच आ रहा है, बहुत सारे लोग रिचार्ज कर रहे होंगे, तो यहाँ से अगर आप करते हैं तो आपका बहुत ही कम में हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। जी फाइव पे दस परसेंट, अमेजोन वाउचर पे एक परसेंट, जोमेटो वाउचर पे दो परसेंट, और अगर आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिंत्रा का है, ओला का है, प्राइम वीडियो का है, जी फाइव का है, सोनी लिव का है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको बहुत मिल जाएंगे। यहाँ तक कि गूगल प्ले स्टोर का भी है और यूनिपिन का है। अगर आप बी जी एम आई खेलते हैं तो यहाँ से यूनिपिन भी आपको मिल जाएगा। मैं दिखा देता हूँ, यूनिपिन यहाँ पर था, किधर गया यूनिपिन का भी आप वाउचर बना के यूसी सस्ते में ले सकते हैं। यहाँ पर देखो तीन परसेंट का डिस्काउंट, यानी अगर आप सौ रुपया लगाते हैं तो तीन रुपया आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो पच्चीस परसेंट का, अगर मैं सोनी लिव पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जैसे अगर आपको रिचार्ज करना है तो मैं आपको बता देता हूँ कितना परसेंट ऑफ मिलेगा, कितने रुपए में कितना ऑफ मिलेगा। यहाँ पर मैं नंबर डाल देता हूँ, मैंने एक नंबर डाल दिया, यहाँ पर मैं अमाउंट डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखो तीन सौ निन्यानवे में एक महीने का सब्सक्रिप्शन है, ठीक है। तो जैसे मैं एक महीने का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता हूँ, ओके। अब मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर एम पिन डाल देता हूँ।
अभी आप देखना जो तीन सौ निन्यानवे का सब्सक्रिप्शन था वह हमें कितने में मिल रहा है, दो सौ पंचानवे रुपये में, यानी एक सौ चार रुपये ऑफ, एक सौ चार रुपये ऑफ। सोचो कितना ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है। अगर आप यही फ़ोन पे पेटीएम से करेंगे तो वहाँ पर शायद आपको एक दो रुपया एक्स्ट्रा देना पड़े। अगर एक दो रुपया नहीं भी लेंगे तो तीन सौ निन्यानवे ज़रूर लेंगे। तो आप इस एप्लीकेशन को एक बार इंस्टॉल करना और ट्राई करना, आपका बहुत बेनिफिट होगा। और हाँ, अगर आप इस एप्लीकेशन से अर्निंग भी करना चाहते हैं तो नीचे रेफर का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करना है और आप लोगों को रेफर भी कर सकते हैं। जितने लोग ज्वाइन होंगे उतना आपको पैसा मिलेगा। दस लोग ज्वाइन होंगे तो आपको ढाई सौ रुपया मिल जाएगा। एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है, इस एप्लीकेशन से मैं बहुत पैसा कमाया हूँ। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट ऐड कर देता हूँ, आप देख लीजिए। एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी, इसकी वजह से मैं यूज कर रहा हूँ, कोई स्पॉन्सर नहीं है। सो, उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। कुछ प्रॉब्लम हो रही है कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।